नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं बारहवीं की पुस्तक Aaroh bhag2 से भक्तिन नामक पाठ जो महादेवी द्वारा रचित है, तो वो आज पढ़ेंगे, जिसमें महादेवी वर्मा ने नारी अस्तित्व की संघर्षपूर्ण आवाज़ को उठाया है। तो यहाँ पर जो भक्तिन है उसके जीवन के बारे में बताया गया है और यहाँ ये जो पाठ हमारा भक्तिन लिया गया है ये संस्मरण के रूप में लिया गया है। तो यहाँ महादेवी वर्मा ने जो स्मृति की रेखाएं हैं वहाँ से ये पाठ लिया गया है और ये एक संस्मरण विधा में रचित पाठ है। तो यहाँ पर भक्तिन जो है वो इसका केंद्र बिंदु है या मुख्य पात्र के रूप में यहाँ पर चरित्रित की गई है। और यहाँ उसके जो जीवन में चार परिच्छेद आए हैं उनके बारे में हम विस्तार से आपको बताएंगे। पहला परिच्छेद है या प्रथम परिच्छेद है, उसमें भक्तिन का बचपन। जो भक्तिन है वो उसके बचपन का जो विवरण है वो है, बचपन में ही उसकी माता का निधन हो जाता है, यानी अल्पायु में ही उसकी माँ चल बसती है और छोटी सी उम्र में ही उसकी शादी कर दी जाती है। और जो सौतेली माँ है वो पाँच वर्ष की अल्पायु में ही उसकी शादी करा देती है और शादी के बाद यानी चार साल बाद ही उसका गोना करा दिया जाता है। गोना होता है कि उसको चार साल बाद ससुराल भेज दिया जाता है, यानी बाल्य अवस्था में पाँच वर्ष की आयु में शादी कर दी जाती है और नौ वर्ष की आयु में गोना कर दिया जाता है। और जो सौतेली माँ का जो व्यवहार है वो क्या है, उसका अच्छा नहीं है, यानी वो उसको हमेशा तंग करती है, लड़ाई झगड़ा करती रहती है। उसको महादेवी वर्मा बताती हैं कि भक्तिन उनको पसंद नहीं थी, तो इसलिए बचपन में ही बाल्य अवस्था में ही उनका बाल विवाह करा दिया गया और फिर उसको ससुराल भेज दिया गया। और वो नहीं चाहती थी कि वो ज़्यादा समय तक यहाँ रहे और अपने पति ये पिता की संपत्ति पर अपना अधिकार जमाए, तो इसलिए उसको बाल्य अवस्था में ही अपने घर से विदा कर दिया। और वो चाहती थी कि जो कुछ उसके पति का है वो सब उसके पास ही रहे, वो भक्तिन को ना मिले। तो अगर ये एक इसका ये परिच्छेद था। दूसरा द्वितीय परिच्छेद में भक्तिन का वैवाहिक जीवन, यानी बचपन में तो उसको दुख मिले, लेकिन शादी के बाद भी, विवाह के बाद भी उसका जो जीवन है वो अच्छा नहीं रहा। उसमें भी अनेक कठिनाइयों का उसको सामना करना पड़ा।
और उसका जो वैवाहिक जीवन है वो अच्छे से नहीं गुजरा, क्योंकि उसमें अनेक कठिनाइयों का उसने सामना किया। परिवार में रहते हुए भी उसकी जो सास थी, जेठानियाँ थी, उसके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार करने लगी थी, क्योंकि उसने तीन तीन ये गो ये तीन तीन गेहुआ रंग की बेटियों को जन्म दिया था और इसलिए वो उसको पसंद नहीं करती थी। वो कहते थे कि हमने तो बेटों को जन्म दिया और इन्होंने बेटी को जन्म दिया, क्योंकि उस समय लड़की और लड़कियों में भेदभाव किया जाता था, समान भाव से नहीं देखा जाता था। तो वो जो उसकी बेटियां थी वो दिन भर काम करती और गोबर वगैरह इकट्ठा करती, और उसके जो जेठानियों के जो लड़के थे वो कुछ काम नहीं करते थे। खाने को उनको अच्छा दिया जाता था, दूध से मलाई उतार कर या मलाई वाला दूध उनको दिया जाता था। और जो भक्तिन की जो बेटियां थी उनको ये ये सूखी रोटी दी जाती थी, गुड़ की गुड़ और चने की घुघरी उनको चबाने के लिए दी जाती थी। तो उनके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार किया जाता था, लड़के और लड़कियों में भेदभाव किया जाता था। और ये बहुत ही परिश्रमी थी भक्तिन, तो वो अपने परिश्रम के बल पर उन्होंने खेत खलियानों को, पशु वगैरह जो वो रखते थे उनको अच्छे से संभाल रखा था। फिर अगला है उसमें परिवार से अलग हो जा। तो वो अलग हो जा होता है परिवार से बंटवारा करना या परिवार से अलग हो जाना। तो भक्ति ने ने जब ये सब देखा, क्योंकि इतना काम करते हुए भी उसको परिवार में सम्मान नहीं मिलता था, उसकी बेटियों को सम्मान नहीं मिलता था, तो उसने अपने पति से कहकर परिवार से बंटवारा करवा लिया। वो परिवार से अलग हो गई और जिससे उसने अपने, क्योंकि उसको बहुत अनुभव था, अच्छे अच्छे खेतों को, पशुओं को उसने ले लिया, जिससे उसने बहुत मेहनत की, अपने खेत में बहुत अच्छे से काम किया और अपने उसको परिवार को अच्छे से समृद्ध बनाया। और कुछ ही समय बाद वो अपने परिवार को या अपने उसको खेती को, पशुओं को समृद्ध बना चुकी थी, जिससे किसी को भी ऐसा करना पसंद नहीं था। फिर तीसरा परिच्छेद उसका आया, पति की मृत्यु और विधवा के रूप में संघर्षशील जीवन। तो तो कुछ ही समय बाद जब वो परिवार से अलग हो गई थी तो कुछ समय बाद उसके पति की मृत्यु हो जाती है, क्योंकि जब उसके पति की मृत्यु हुई उस समय उसके पति की आयु छत्तीस वर्ष थी और उसकी आयु यानी भक्तिन की आयु उनतीस वर्ष ही थी, यानी आयु भी बहुत कम थी, लेकिन फिर भी उसने पति के जाने के बाद भी अपने परिवार को, अपनी बेटियों को, अपने खेतों को अच्छे से संभाला, क्योंकि वो बहुत परिश्रमी थी, मेहनती थी, कर्मठ थी। तो इन गुणों के कारण उसने अपने परिवार को फिर से अच्छे से चलाया और फिर विधवा के रूप में संघर्षशील जीवन, यानी विधवा होने के बाद भी उसने बहुत संघर्ष किया, क्योंकि जब उसके पति की मृत्यु हुई तो उस समय उसने एक ही बेटी की शादी की थी, जो बड़ी बेटी थी तो उसकी शादी उसने की थी और उसके कुछ समय बाद ही उसके पति की मृत्यु हो गई थी। लेकिन फिर भी उसने विधवा होने के बाद भी अपनी दो बेटियों के साथ, जो छोटी बेटियां थी उनके साथ मिलकर अपने खेतों को अच्छे से संभाला, यानी पूरा विकास उसने किया। फिर भी उसने हार नहीं मानी और वो अपने जीवन में संघर्ष करती रही। लेकिन ये सब उसके परिजनों को अच्छा नहीं लगा। जो जेठ थे, जिठो थे, उनको ये सब पसंद नहीं था और उन्होंने सोचा कि ये किसी न किसी तरह से यहाँ से चली जाए और जो खेत खलियान है, घर बार है या उनकी संपत्ति है वो सब उनको मिल जाए। लेकिन भक्तिन ने ऐसा नहीं होने दिया। उसने अपने जो बड़ी बेटी की शादी की थी उसके पति को घर जमाई बना लिया और वहीं पर रहने लगे। और फिर उसने मिलकर अपने दामाद के साथ, बेटी के साथ अच्छे से काम किया। लेकिन यहाँ भी उस उसका बहुत ही दुर्भाग्य रहा, क्योंकि जो बड़ी बेटी थी उसका कुछ समय बाद ही या एक साल के बाद ही उसके पति की भी मृत्यु हो जाती है और वो भी इस संसार को छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन फिर से अकेली हो जाती हैं तीनों बेटी और माँ। तो इस कारण फिर उनको जेठ जिठोतों को एक और मौका मिल जाता है उसे संपत्ति को हड़पने का। तो फिर वो जो चालबाज, जो उनका जिठोत का साला है, उसके साथ उसकी बड़ी बेटी की शादी करवाना चाहते हैं, लेकिन वो बेटी शादी करने के लिए तैयार नहीं होती, क्योंकि वो जो जेठोत का साला था वो उसके लायक नहीं था। वो तीतरबाज लड़ाने में कामयाब हो जाते हैं और उन दोनों की शादी करा दी जाती है। लेकिन वो ज़बरदस्ती की शादी कराई जाती है, वो मना करते हैं, लेकिन फिर भी वो शादी उनकी कर दी जाती है। पंचायत भी उनके प्रति न्यायपूर्ण फैसला नहीं सुना पाती और उनको शादी के बंधन में बांध दिया जाता था, दिया जाता है। और लड़कियों की जो स्थिति थी उस समय, यानी जो वो नहीं चाहती थी या उसके लायक जो वर नहीं होता था वो चुनने का या अच्छा वर चुनने का उनके पास कोई अधिकार नहीं होता था। ये स्थिति भी वहाँ उस समाज की दिखाई गई है। और फिर भी वो अपना जीवन संघर्षपूर्ण चलाती रहती हैं और यहाँ तक महादेवी वर्मा कह देती है कि मैं इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तो यहीं रहकर तुम्हारे छाती पर मूंग दलूंगी। अर्थात कहने का तात्पर्य था कि मैं यहीं रहूंगी, कहीं भी इस परिवार को अपने बच्चों को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। तो ऐसा संघर्ष करके वो वहीं रही और अपना कार्य करती रही। लेकिन जब उस बेटी की, बड़ी बेटी की शादी उसके तीतरबाज साले से हो जाती है तो वो ये सब कुछ नष्ट कर देता है, अय्याशी करने लग जाता है, खेत खलिहान को भी नहीं संभाल पाता है, तो इसके कारण वो गरीब हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि वो कर भी अदा नहीं कर पाते। जो ज़मींदार उनसे लगान लेते हैं, कर लेते हैं, वो भी चुकाना उनके लिए संभव नहीं हो पाता। तो एक दिन तो ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि भक्तिन को जो ज़मींदार था तो उसने दिन भर कड़ी धूप में उसको खड़ा रखा, जिससे भक्तिन ने, क्योंकि वो तो बहुत परिश्रमी मेहनती थे, इस अपमान को वो सहन नहीं कर पाई और दुखी होकर अपना गांव छोड़कर वो शहर आ गई। तो यहाँ से फिर उसका चौथा और अंतिम परिच्छेद शुरू हो जाता है। तो भक्तिन ने यहाँ महादेवी की सेविका के रूप में रहते हैं, वहाँ पर नौकरानी के रूप में काम करती हैं और नौकरानी बनकर महादेवी के घर में रहती हैं। रसोई का सारा काम, सारा कार्यभार वो संभाल लेती लेती हैं और भक्तिन ने सारी रसोई का जो भी कार्य था वो खुद करती थी। महादेवी वर्मा को रसोई में आने नहीं देती थी और खाना उसको अच्छे से जैसे बनाना नहीं आता था, लेकिन फिर भी महादेवी वर्मा किसी न किसी तरह से उसको खा लेती थी। और कभी जब भी सब्जी वगैरह वो नहीं बना पाती थी तो ये आमचूर या लाल मिर्च की चटनी बनाकर महादेवी वर्मा को खिलाती थी। तो इस तरह वो खाते खाते महादेवी वर्मा भी अधिक देहाती हो गई थी। यानी उनको जो सारी चीज़ें थी वो जो पसंद नहीं थी महादेवी वर्मा को, भक्तिन वो भी ज़बरदस्ती उनको खिलाते थे, सेहत के लिए अच्छी बताते थे कि ये भी खाने के लिए अच्छी है, ये भी खाने के लिए अच्छी है। तो इस प्रकार कह कह कर महादेवी वर्मा को उन्होंने देहाती बना दिया था। जो भी वो खिलाती वो खाने लग गई थी और उसको जो भी गांव की कहावतें थी वो भी कंठस्थ हो गई थी महादेवी वर्मा को, क्योंकि बार-बार ऐसे ही शब्दों को वो बोलती रहती थी जो वहाँ पर ग्रामीण भाषा में प्रचलित होते हैं, कहावतें होती हैं, वो सारी महादेवी वर्मा को भी कंठस्थ हो गई थी। और फिर इसके जीवन में और क्या है, क्योंकि महादेवी वर्मा के पास जब वो रहती थी तो सारा जो कार्यभार था, दिन भर का जो कार्यभार वो था, वो उसको संभालती थी, पूरी तरह से ईमानदारी से करती थी। और महादेवी वर्मा लेखिका थी और जिस कारण वो रात भर जगती थी और लेखन का, चित्रकारी का वो काम करती थी। लेकिन जब तक महादेवी वर्मा जगती रहती तब तक भक्तिन भी जगती थी और वो संकेत भी नहीं करती। उससे पहले ही जो महादेवी वर्मा को वस्तु चाहिए वो उनको लाकर दे देते थे। कभी वो इशारा करके रंग पूछती, कभी चाय बनाकर उनको देती, तुलसी अदरक डाल के, तो वो उसकी पूरी तरह से सेविका के रूप में कार्य करते थे। और महादेवी वर्मा से वो पहले ही जग जाते थे। और जैसे ये सोना थी हिरनी उनकी, ये बसंत नाम का जो कुत्ता था, उनको सुबह सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्म जो होते हैं उनकी वो करवाते थे। और जब घूमने जाती महादेवी वर्मा, उनके साथ परछाई के रूप में हमेशा उनके साथ रहते थे, उनको कभी अकेला नहीं छोड़ती थी। और महादेवी वर्मा को लोग कहते थे कि ये जेल जा सकते, क्योंकि उस समय स्वाधीनता आंदोलन चले हुए थे, तो कि ये लेखिका है तो इस कारण इनको कभी भी जेल हो सकती है। और इस भय से वो बहुत दुखी हो जाती थी, क्योंकि महादेवी वर्मा की जेल की बात आने से वो घबरा जाती थी। और भक्तिन को जेल से बहुत डर भी लगता था। उसकी ऊंची ऊंची दीवारों को वो यमराज मानते थे कि यहाँ मृत्यु मृत्यु निश्चित है, तो वो जेल से बहुत डरते थे। लेकिन जब महादेवी के साथ जाने की जब जेल की बात आती तो उससे भी वो पीछे नहीं हटते थे। वहाँ जाने के लिए भी वो हमेशा तैयार रहते थे और कहती थी कि मैं कौन से कपड़े लूँ, कौन से कप-, कपड़े धोकर रख लूँ, कौन सी धोती लूँ, तो वो भी तैयारी पहले से ही वो कर लेती थी। लेकिन महादेवी वर्मा से वो दूर रहना नहीं चाहते थे।
और फिर उसने इतना करने के बाद भी जब बात आई कि अगर महादेवी वर्मा के साथ अगर मैं नहीं जा सकती तो मैं बड़े लाट के साथ, लाट होता शासक के साथ लड़ने को भी तैयार हो जाती थी कि मैं उनसे भी लड़ूंगी लेकिन महादेवी वर्मा को अकेली जेल नहीं जाने दूंगी। तो यहाँ पर कहा कि भक्तिन थी जो वो यानी इतनी सेवा भाव में समर्पित थी, तो ऐसी सेविका के रूप में रही कि वो सेविका नहीं बल्कि उनकी आत्मा का एक दूसरे से संबंध जुड़ा हुआ था। वो बस एक सेविका ही नहीं, नौकरानी ही नहीं, बल्कि उन दोनों का जैसे भाई बहन का, माता पिता का ऐसे एक दूसरे से संबंध जुड़ा होता है, ऐसे ही संबंध उन दोनों का, महादेवी वर्मा का और भक्तिन का जुड़ा हुआ था। तो फिर कहते हैं कि कई कई बार तो वो भक्तिन यानी अनपढ़ होते हुए भी जो पढ़े लिखे थे उनको भी वो महादेवी वर्मा के कारण, क्योंकि महादेवी वर्मा पढ़ी लिखी थी, जिसके अभिमान में भरकर उनकी भी वो गुरु बन जाती थी। और वृद्धावस्था में वो अपने आप को पढ़ने के लिए शर्म महसूस करती थी, तो वो दूसरों की भी वो गुरु बन जाती थी, क्योंकि उनको महादेवी वर्मा पर इतना अभिमान था। और वो कहती भी थी कि महादेवी वर्मा मेरी इनके सामने कोई भी अच्छा नहीं है या इतना पढ़ा लिखा नहीं है, इतना समझदार नहीं है, ऐसी बातें भी वो करती थी। और महादेवी वर्मा में वर्मा ने कुछ भक्तिन की कमियां भी बताई हैं। वो कमियां हैं जैसे इधर उधर पैसे पड़े हुए रहते थे तो महादेवी वर्मा के उन पैसों को उठाकर वो मटकी में छिपा देती थी। और जैसे कुछ भी उनको बात मनवानी होती तो वो शास्त्रों का का सम्मत देकर उनको तुरंत मनवा लेती थी। जैसे कोई झूठ बोलना है या फिर बाल मंडवाना है, तो ऐसी जो शास्त्र सम्मत बातें देकर जब वो बाल मंडवाती थी तो महादेवी वर्मा को अच्छा नहीं लगता था। तो वो कहती थी कि तुम बाल क्यों मंडवा लेती हो, ये अच्छी बात नहीं है। तो भक्तिन शास्त्रों की दुहाई देती हुई कहती है कि तीर्थ गए मुंडाए सिद्ध, तो ऐसी दुहाई देकर उनको चुप कर देती थी। लेकिन महादेवी वर्मा जो भी कुछ कहती उसके तर्क को तुरंत काट देते थे। और भक्तिन की आदत थी कि वो खुद परिवर्तित होना नहीं चाहते थे, दूसरों को ही परिवर्तित कर देती थी, बदल देती थी। वो अपने अनुसार सबको ढाल लेती थी, खुद दूसरों के अनुसार नहीं ढलती थी। तो ये सारी चीज़ें भी उनके अंदर व्याप्त है। तो यहाँ पर महादेवी वर्मा और भक्तिन का जो संबंध है वो बहुत ही गहन संबंध है। इस सच्चाई को कोई ठुकरा नहीं सकता है। और अंत में महादेवी वर्मा ने कहा कि यहाँ तो अगर वो जेल जा सकती है, साथ में जा सकती है, लेकिन जब अंत में एक ऐसा समय आएगा जब कोई भी किसी के साथ नहीं जा पाएगा, अर्थात भक्तिन भी महादेवी वर्मा के साथ नहीं जा पाएगी, अर्थात इस सच्चाई को कोई भी ठुकला नहीं सकता है। तो बच्चों, ये थी हमारी जो भक्तिन नामक जो पाठ था उसका संक्षिप्त रूप में सारांश। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में, परिजनों में इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।